कहीं दिनों से गर्मी की मार जेल रही, भीशन गर्मी के बाद अब बादल बरसने को है, और जब ये बारिश की बुंदे मिट्टी पर गिरती है, तो एक भीनी सी सुगंद मन को महका देती है, और इन बुंदों से ही प्रकृती अपने चारों तरफ अपना रंग बिखेरना श प्रकृती में अनेक प्रकार के परिवर्तन दिखाई देने लगते हैं, जहां मिट्टी में दबे छोटे बड़े बीज भी अंकुरी थोकर आस्मान की ओर बढ़ने लगते हैं, और इन सब के बीच एक सुन्दर सा जीव दिखाई देता है, जो अपने रंग और आकार से बर यहे रेट वेलवेट बग, भारत के कई गाओं में इसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जिसे मामा गाय और भी ऐसे ही कई नामों से इसकी पहचान की जा सकती है, यह जीव साल भर में सिर्फ एक बार ही दिखाई देता है, वो भी तब जब बारिश होने वाली होती ह इसका दिखना किसानों के लिए एक खुशी की उमंग लेग कराता है, कि अब बारिश होने वाली है, और इसे देखने के बाद किसान अपनी तैयारी में जुट जाते हैं, कि अब खेतों में जाकर बोनी करनी है, यानि फिर से फसले लह लहाएंगी, इस जीव की सुन्दरता प्राकरितिक रूप से मुलायम मकमल की तरह होती है, और जीसे ही कोई जीव या कोई मनुश्य से पकड़ने की कोशिश करता है, तो ये अपने सारे पाउं अंदर की और से मटा लेता है, इस बात को आपने कभी नहीं जाना होगा, कि ये किसानों और बारिश के बीच कैसे का करता है, ये सिर्फ खेतों और खेतों की मिट्टी में पाया जाता है, इश्वर ने इसे इतना सुन्दर बनाया है कि आप सिर्फ इसकी खूप सूर्ती को देखते रहेंगे, इसका रंग यकायक अपनी और आकरशित करता है, और ये जमीन पर धीरे धीरे चलता है,